सब सब पहले ब्राउजर में टाइप करेंगे Windows 11 Download अब जो पहला लिंक आएगा उस पर किलिक करेंगे अब जाएंगे Download Windows 11 Disk Image ISO फाइल के अंदर तो Windows 11 Multi Edition को करेंगे Select अब Download बटन पर किलिक करेंगे अब यहां से जो है Select करेंगे English International अब Confirm को किलिक करेंगे अब यहां पर लिंक खुल गया है 60 bit Download इस पर किलिक करेंगे अब यह हमारा अब यह हमारा अब करेंगे अब यह हमारा तो डाउनलोड हमारा कम्प्लीट हो चुका है अब ये डाउनलोड कम्प्लीट हो चुका है अब सो इनफ फोल्डर देख लेते हैं ये डाउनलोड फोल्डर के अंदर हमारा विन्डो इलेवन आ चुका है अब इसकी हम जो है अब हम एक सॉफ्ट्रे राउट डाउनलोड करेंगे रूफस जो हमारे पेंट ड्राइब को विन्डो इलेवन का बूटेवल बनाएगा इसका डाउनलोड कर लेते हैं रूफस को अब इसमें जो है हमारे पास अवेलिबल है इस्टेम 3.21 वर्जन इसके अंदर ये ओप्शन नहीं है विदाउट टीपीम 2.0 तो ये रूफस जो है 3.2.1 को हम क्लोज कर देंगे और नया वर्जन एक डाउनलोड करेंगे 3.1.3.17 अब यहां से ओप्शन सेलेट करेंगे विदाउट नो टीपीम नो सिक्यूर बूट स्टार्ट पर किलिक करेंगे यस करेंगे डिस्क जो फॉर्मेट होगी अब इसमें थोड़ा टाइम लगेगा तो इसलिए हम थोड़ा स्कीप कर लेते हैं बूटेबल डिस्क बन चुकी है